वाहिग्रुजी का खाल्सा वाहिग्रुजी की फते कंजूस ओ लोग हुन्दे हन जो पैसा जमा करना बहुत पसंद कर दे हन पर खर्चना बिलकुल पसंद नहीं कर दे गुर्बानी वेच इनानू किर्पन जा सूम किहा जन्दा है कंजूस जा चिपड ब्यक्ती पिछले जन्वा वेच आत ग्रीब होवेगा जा काल वेच पो खमरी नाल मर्या होवेगा इस जन्वेचों दौलत नू बहुत ज्यादा प्यार करदा है अते साम साम के रखदा है क्योंकि अंदर ही अंदर उसनूए डर हुन्दा है कि उस दी दौलत किते खुंज ना जावे गुर्मक कदे भी कंजूस नहीं होने चाहिदे क्योंके कंजूस बनन लेई माया नाल प्रीत पॉनी पैंदी है अते गुर्मक माया नू प्यार नहीं कर दे गुर्मक जित्थे फजूल खर्ची नहीं कर दे ओ थे ओ कंजूस भी नहीं होने लोड पैन ते गुर्मक अपना सब कुछ पांथ लेई जा किसे होर दे पले लेई कुर्बान कर सकदे हन कंजूस बन्दा एक पैसा तक खर्चना भी पसंद नहीं कर दा ओ सुपने बिच भी कदे दान पोन नहीं कर दा पंजाबी साहिट बिच कंजूस सांदिया केई कहाणिया मिल दिया हन जिना लगी तो एक कहाणी असी आप जीनाल संजी करांगे एक वारी दिगल है कि तिन कंजूस दोस्त एक पेंड़ विच रहन दे सन ओ अपनी कंजूसी दिया फड़ा मार रहे सन पहला दोस्त केंदा मैं सौ मिली लिटर के ओखरीद्या सी ते मैं ओही के ओशेम ही न्याली वर्त्या मैं सिर्फ एक तुपका के ओदाल सब जी बिच पौंदा सी मैं ता के ओदी एक बूंद नाल ही संतोष्ट हो जान्दा दुज्या कंजूस दोस्त बहुत नराशों के बुल्या तेरे ते लानत है मेरे दोस्त तुपर शादे नाल हर वार के ओदी एक कीमती बूंद के में वर्त सकदा है मैं ता पांच साल पहला सौ मिली लिटर दी एक शीशी खरिदी सी ते ओ ता अजे तक भी काफी परी होई है जदो भी मैं छकन बैठदा मैं ता ओही शीशी खोल के एक वर क्यों सौंग लेंदा क्यों दी सुगंदी नाल ही संतोष्ट हो जांदा एक बूंद भी नहीं वर्त दा पहला कंजूस बहुत शिर्मिंदा होया अते उसने अग्गे तो अपने दोस्त दी सलाम अनन्न दा वादा किता होन तीजा कंजूस बुलिया तुसी दोमे कंजूसी दे इमतिहान विच फेल हो गए हो मेरे प्यारे कंजूस पिताजी ने मैंनू 100 मिली लिटर के ओधी शिशी दिती सी अते तीज सलाम बाद भी ओजियों दी त्यों पर ही होई है मैं ता सुगंद लेंड लेंड भी ओधी ओधी शिशी नहीं खोल दा क्योंकि जदो भी तू सुगंद लेंड शिशी खोल दा होवेंगा ता थोड़ा जयाके होता जरूर ओड जन्द होना मैं ता रोटी उपर बांद शिशी ही कसा आलेंदा अते चोपड़ी होई रोटी दा स्वाद महसूस करदा पहले दो दोस्ता ने शिर्मिंद गी नाल अपने सिर चुकाले अते दोवा ने अपने पर्म कंजूस मित्तर दे नक्षे कदमा ते चलन्दा वादा कीता होन अपा विचार करदे हां मक्खी चूस कंजूस वारे एक बखील व्यक्तिता आम कंजूस उन्दा है पर मक्खी चूस कंजूस दा दर्जा उस तो भी उचेरा है एक वारी दो कंजूस किसे दे कार दोद पीन लगे अते उन्दे पीन वाले गर्म दोद दे गलासां विच एक एक मक्खी डिग पे एक आम व्यक्तिता ओ दोद पीन तो इनकार कर देवेगा पर कंजूस बन्दा दोद दे गलास नू अजाई गवोना बरदाश्ट नहीं कर सकदा आम कंजूस ने मक्खी कड के बाकी दा दोद पी लिया पर मक्खी चूस कंजूस ने तो मक्खी भी कड के चूस लई तांके मक्षी नाल चिप किया दुद भी किते जाया ना हो जावे मक्षी चूस के उसने सोट दिती अते फिर बाकी दुद भी पी लिया इस सिर्फ कहानिया नहीं बलके असल विच भी इस दर्जे दे कंजूस लोक दुनिया विच मौजूद हन उना कोड बहुत पैसा है पर ये पैसा उना दे किसे कम नहीं हो दा क्योंके उ अपनी दौलत बिलकुल नहीं खर्च दे गुर्बानी दा फुर्मान है गोबिंद पजन बिन विर्थे सब काम ज्यों किर्पन के निरारत दाम दूसरी पंक्ती विच गुरू साहिब जी कंजूस दी उदारन बर्त के समझोंदे हन के किर्पन पाव कंजूस दा दाम जां पैसा वे अर्थे ही होंदा है पाव उस दे अपने कम नहीं होंदा ओ दौलत किस कम जो वर्ती ही ना जावे जे दुन्यावी दौलत दी गल होवे ता गुर्मुख हरगिज कंजूस नहीं होंदा अते जे कोई कंजूस है ता ओ चड़दी कलावला गुर्मुख नहीं हो सकदा पर जे आत्मिक दौलत नामतन जा लाहे दी गल होवे तक गुर्मख जरूर बर जरूर ही कंजू सुन दे हन। उन ना सिर्फ नामतन कठा ही कर दे हन। बलके इसनों चंगी तरह संबाल के रखना अते ना खर्चना बहुत पसंद कर दे हन। प्यारे गुर्मख तां पूरे दा पूरा एकठा की ता नामतन गुरू साहिब जी दी दरगा विच ले जाना पसंद कर दे हन। होण असी नामतन एकठा करन दियां आठ जुगतियां पेश कर दे हन। सिरी गुरू नानिक साहिब जी दी शरन वे चाइए अते अमरत शक्के नाम प्रापत करिये। सिरी दसमेश जी दी बक्षी रहत रखिये। अमरत शकन विले प्रापत होया सच्चा गुर्मंतर अमरत विले अते हर वक्त जपिये। गुर्बाणी दा पाठ करिये, सिर्फ सात बाणियां ही नहीं, सगों हजारां पाठ करिये, करविच कीर्तन करिये, अते हर रोज संगत करिये, कीर्तन समागमा बिच हाजरी परिये, गुर्बाणी अते नाम लिखिये, ए तरीका कटवरते अजन्दा है, पर नाम तन एकठा करन बहुत प्रवावशली है। कोई वी बज्जर कुरहत करनाल ब्यंत कमाई खराब हुंदी है। अब्यास करना चाहिदा है। फेरे पाठते अब्यास उस दे नमेत करके गुरु साहिब जी अग्ये खैर मंगे। जदों उस दी अरदास पूरी हो जावे ता गुर्मुखनू चाहिदा है कि ओ इसनू अपनी शक्ती नहीं। बलके गुरु साहिब जी दी किर्पा समझे। जे ओ सोचे के ए उस दा कीता कराया है ता ओ बहुत सारी कमाई गुवा बैठता है। दूजे गुर्सिखा नाल लडना नहीं चाहिदा। उस जगा तो दूर ही रहना चाहिदा है। जिवानने विच ज्यादा कमाई एकठी करंदी समरथा हुंदी है। पर नाल ही पिछले कई जनमा दी कमाई गौन दा खत्रा भी बहुत हुंदा है। क्योंके जीवदी सब तो ज्यादा कमाई काम करोद दे वस होके जाया हो जन्दी है। प्राई इस्तरी वल सिर्फ काम वासना वाली नजर दूरा देखन नाल ही अथा कमाई खत्म हो जन्दी है। कामों को हरकता दीता गल ही की। कामों को फुरने नाल वी बहुत कमाई खराब हुंदी है। क्रोद वस होके हिंसा करन नाल बहुती कमाई बिर्थी चली जन्दी है क्योंके क्रोदत होके अपन दूज्यानू दुख दिन्दे हैं। हंकार दे परवाबहेट बहुत कमाई जाया हो जन्दी है। हंकार विच जीव अपने आपनू बाकियान नो बड़ा समझन लग पेंदा है। अते इस करके ओ खोर गुर सिखांदा निरादर करदा है जिस नाल बहुत कमाई खराब हुंदी है। लोब अते मोवस होके जीव बहुत पाप कमामदा है अते कमाई गवाव एठदा है। गुर्मुख पगतानाल अनहुंदा वैर अकिर्तकनता विश्वासकात अते उनादी निंदा करके सारे जीवन दी कमाई तत चिन विच ही स्वा हो जन्दी है। जदो नाम कमाई खर्चन दी गल होवे तक गुर्मुख सिर्फ कंजुसी नहीं बलकि मक्खी चूस कंजुस उन्दा है। गुर्मत कमाई दे बाबत, ऐसे मक्खी चूस कंजुस बढ़ना बिलकुल गुर्मत अनकूल है। गुरु साहिब जी किर्पा करके साननू सिर्फ नाम कमाई करन जोगे ही नहीं, सगों उसनू सामबन दे समराथ भी बनोन। बहुत गंती गुर्सिक काफी नाम कमाई कर दे हन, पर उस तो वद कमाई गवाव एठ दे हन। जे एक दुन्यावी कारोबार दी उधारन लेए, तां जे बी अर्ब जां बिलियन दी कमाई जा रेविन्यू होवे अते पच्ची अर्ब दे खर्चे होन, तां ऐसे काटे वड़े कारोबार दा की फाइदा। इस तो चंगा तां 10 लाख दी कमाई अते 5 लाख दे खर्चे वड़ा कारोबार है, जिस विचों 5 लाख दा मुनाफ़ा होन दा है। अहसास नहीं के कुरहतां, पापां, रहत विच टिलनां अते विकारां आद अध्यात्मक काट्यां जा खर्चे नू काबू, पाव कंट्रोल करके अखीर विच पूरी तरह खतम करन दी सक्त लोड है। गुर्सिक नू अध्यात्मक खर्चे बिलकुल बरदाश्त नहीं करने चाहिदे, अते उसनू नाम, गुर्बानी, रहत अते सेवा दी कमाई बदाउन ले, पूरी तरह तत पर होना चाहिदा है। गुरु साहिब जी नदरे करम करके साध्ये तो उच्ची सुची अथा गुर्मत कमाई करवोन, अते उस कमाई नो संभाल के रखन ले, उच्च कोटी दे, मख़्ी चूस कंजूस गुर्मक बनाउन। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते। जी का खालसा वाहिग जाओ। यगल sta मेख の भाहिगुरु छूस अच्चुरुोँ झाल झाल